नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्था की ओर से आयोजित भारतीय ज्ञान परंपरा के अंतर्गत उच्चतर माध्यमिक पाठ्यक्रम के संस्कृत साहित्य में सुखनासोपदेश की इस कक्षा में मैं सतीश नौटियाल आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शिक्षार्थियों, पिछले दो भागों में हमने पढ़ा है सुखनासोपदेश का यौवन स्वभाव पाठ और आज हम पढ़ने जा रहे हैं लक्ष्मी की चपलता यानी लक्ष्मी चापल्य। सुखनासोपदेश जिसके विषय में हमने पहले ही बताया है, गद्य कानन पंचानन बाण भट्ट की अमर कृति कादम्बरी का एक भाग है। यह रोचक भाग जिसमें सुखनास अपने होने वाले राजा चंद्रापीड़ को उपदेश दे रहे हैं, जिसमें उन्होंने उनको यौवन स्वभाव के बारे में बताया है कि युवा अवस्था कैसी होती है, कैसे उसमें विकार आने लग जाते हैं और किस प्रकार से हमें उससे निकलना चाहिए। युवा अवस्था में जो उन्होंने चार प्रकार का उनको बताया था कि गर्भ से जिसको प्रभुता मिल जाती है, अप्रतिम रूप मिल जाए जिसको, नया जिसका युवा अवस्था हो और अमानुष शक्ति जिसको मिल जाए, तो उसका अगर ये सारा एक में जब इकट्ठा हो जाए तो उसके बाद उसकी क्या स्थिति होती है, इस प्रकार राजा को अपने विचार करना चाहिए। तो इसी विषय में जो राजलक्ष्मी है, जो चंद्रापीड़ अब राजा होने वाले हैं, तो उनको जो राजलक्ष्मी मिलने वाली है, तो उस राजलक्ष्मी के बारे में, जो लक्ष्मी आप लोग देखते हैं कि बहुत चंचल होती है, पैसा किसी के पास आज मेरा है कल किसी का है, किसी एक का कभी नहीं रहा है, वो बहुत चंचल होती है। तो उस लक्ष्मी की चपलता के विषय में आज की इस भाग में हम बात करेंगे। आइए देखते हैं। लिखते हैं, आलोकयतु तावत कल्याण अभिनिवेशी लक्ष्मी मेव प्रथम। आप कल्याण के अभिनिवेशी जो राजा हैं, आप अपने आश्रितों का, राज्य का, परिवार का जो कल्याण चाहने वाले हैं। राजा तो राज्य का ही कल्याण चाहेगा, या हम आप लोग भी हैं तो हम अपने घर परिवार का कल्याण चाहते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले जो लक्ष्मी की हमें आवश्यकता होती है उसके विषय को आलोकयतु, उसको हम सबसे पहले देखते हैं। तो कहते हैं, इयम ही सुबट खड्ग मंडलोत्पल वन विभ्रम भ्रमरी लक्ष्मी। यह जो लक्ष्मी है यह खड्ग मंडल के उत्पल वन में रहती है। सामान्यतः लक्ष्मी कमल वन में रहती है। तो वो बता रहा है कि राजा की जो लक्ष्मी है तो वो कमल वन को छोड़ करके तलवारों के मंडल में रहती है। क्यों राजा के यहाँ आज जो तलवार हैं वो बंदूक या बम में जो होता है उसमें परिवर्तित हो गया है। लेकिन प्राचीन काल में जब राजा के यहाँ चारों तरफ सैनिक होते थे, उनके हाथों में तलवार होती थी, इसी लक्ष्मी के पीछे इतने सारे उनके युद्ध होते थे। तो इस युद्ध के पीछे रहने के कारण जो लक्ष्मी हमेशा इस तलवार के उत्पल वन में रही है, तो ये ऐसी भ्रमरी है। तो उसके विषय में बता रहे हैं कि उसमें इतने सारे अवगुण आए कहाँ से हैं। तो कहते हैं कि क्षीर सागरात पारिजात पल्लवेभ्यो रागम। यह जो लक्ष्मी है, सभी जानते हैं कि जब समुद्र मंथन हुआ था तो वहाँ से लक्ष्मी भी निकली थी। तो बोला कि जब लक्ष्मी वहाँ से निकली है तो उसने अपने साथ जो अन्य चौदह रत्न निकले हैं, जो उसके भाई बंधु हैं, उसके प्रेमी हैं, उसको चाहने वाले हैं, तो उनसे पहचान के तौर पे कुछ ना कुछ चीज़ ली है। जैसे कि आप, हम या विद्यार्थी एक कक्षा पास करता है, उसका फेयरवेल होता है, तो वो आने वाली जो अपने साथियों के साथ है तो उनके शर्ट पे या उनके कुर्ते में कुछ ना कुछ लिखता है अपनी पहचान के रूप में। तो इसी प्रकार वो जो लक्ष्मी है जब समुद्र से निकली, क्षीर सागर से जब वह निकली, तो उसने उनसे एक एक करके कुछ ना कुछ अपना चिन्ह के रूप में उनसे ग्रहण किया। तो क्षीर सागरात पारिजात पल्लव रागम, जो पारिजात पल्लव था, जो पारिजात वृक्ष वहाँ से निकला, तो उससे उसने राग लिया। राग का मतलब है जो उसकी जो लालिमा है, लालिमा से अर्थात वो जो वहाँ पर द्योतक होता है अहंकार का, उससे उसने अहंकार लिया। उसमें हरियाली भी थी, उसमें कोमलता थी, लेकिन ये लक्ष्मी क्या है कि जिससे भी उसने कुछ लिया है उससे उसकी टेढ़ी टेढ़ी ही चीज़ ली है। इसीलिए लक्ष्मी जिसके पास जाती है वो कभी सीधा नहीं रहता है, उसने उसके दुर्गुण ही लिए हैं, उसके अच्छे गुण नहीं लिए हैं। तो इंदु सकलाद एकांत वक्रताम, वहाँ से चंद्रमा भी निकला है, तो चंद्रमा में शीतलता है, निर्मलता है, उसकी पूर्णता है। उसके उसने चाँद से जब लिया तो उसके उसने अच्छे गुण नहीं लिए हैं, उससे पूर्णता नहीं ली है, उससे उसने निर्मलता नहीं ली है। चाँद से उसने लिया है उसकी एकांत वक्रता, जब वो टेढ़ा हो जाता है, जब वो अर्धाकार हो जाता है, तो इसीलिए ये लक्ष्मी जिसके पास भी जाता है तो उस व्यक्ति का स्वभाव टेढ़ा हो जाता है। उच्चे सर्वस चंचलताम, जो वहाँ से घोड़ा निकला है उसमें जो धवलता है, उसने घोड़े से धवलता नहीं ली है, उससे जो चंचलता है, उसमें दौड़ने की जो क्षमता है, इधर उधर करने की जो क्षमता है, इधर उधर भागता है, उससे उसने वो चंचलता ग्रहण की है। कालकूटान मोहन शक्तिम, जो कालकूट है और जो वहाँ से हलाहल विष निकला है जिसको भगवान शंकर ने पी लिया था, तो उससे उसने जो मूर्छा करने की शक्ति है, लोगों को जो मूर्छित कर देती है, लक्ष्मी के मद में जो लोग मूर्छित हो जाते हैं उससे उसने वह शक्ति ली है। मदिरायाह मदम, जो मदिरा निकली वहाँ से तो उससे उसने मद लिया है, अहंकार लिया है, उस उसने नशा लिया है, उसमें ही वो बार बार गिरती रहती है। यानी कि जिस व्यक्ति के पास जाती है तो वह इधर उधर गिरता रहता है, फिसलता रहता है, उसकी जुबान फिसल जाती है, वो कभी एक व्यक्ति का नहीं होता है, आज यहाँ है तो कल वहाँ है, जहाँ भी उसको ज़्यादा लक्ष्मी दिखती है वहाँ फिसल जाता है। तो कौस्तुभ मणिर निष्ठुर्यम इत्येतानि सहवास परिचय वशाद विरह विनोद चिन्हानि गृहीत्वा एव उद्गता। जो कौस्तुभ मणि था जो भगवान विष्णु के वक्षस्थल पर है, तो उसमें वो चमकता है, उसमें धवलता है, उसमें स्वच्छता है, तो उसने उसे स्वच्छता नहीं ली, धवलता नहीं ली है। उसने उस कौस्तुभ मणि से जो उसकी कठोरपन है, क्योंकि कौस्तुभ मणि बहुत कठोर होता है, तो उसने उसकी कठोरता को ग्रहण किया है। इसके सहवास परिचय, इस उनके साथ रहने के लिए जो विरह में उसने जो विनोद चिन्हों को उससे ग्रहण किया है, तो ऐसी यह लक्ष्मी है, इसलिए उसमें इतने सारे अवगुण आए हैं।
इसमें आने वाले जो समासिक पद हैं, सुबट खड्ग मंडलोत्पल वन विभ्रम भ्रमरी खड्गा नाम मंडलम खड्ग मंडलम इति षष्ठी तत्पुरुष समास यहाँ पर है। सुबटा नाम खड्ग मंडलम सुबट खड्ग मंडलम इति यहाँ पर भी षष्ठी तत्पुरुष समास है। सुबट खड्ग मंडलम एव उत्पलवनम सुबट खड्ग मंडलोत्पलवनम इति यहाँ पर कर्मधारय समास है। सुबट खड्ग मंडलानाम उत्पलवनम इति वा यहाँ पर भी षष्ठी तत्पुरुष समास है। सुबट खड्ग मंडलोत्पलवने विभ्रम सुबट खड्ग मंडलोत्पलवन विभ्रम इति यहाँ पर सप्तमी तत्पुरुष समास है। और यहाँ पर जब इसका पूरा जब वाक्य बन जाता है, सुबट खड्ग मंडलोत्पलवन विभ्रम भ्रमरी सुबट खड्ग मंडलोत्पलवन विभ्रम भ्रमरी इति यहाँ पर भी सप, सप्तमी तत्पुरुष समास यहाँ पे पूर्ण वाक्य में हो जाता है। पारिजात पल्लवेभ्यः, पारिजातस्य पल्लवानी, जो पारिजात वृक्ष की बात हो रही है, पारिजात पल्लवानी इति षष्ठी तत्पुरुष समास, तेभ्यः पारिजात पल्लवेभ्यः इति पंचमी तत्पुरुष समास यहाँ पर होता है। इसमें कुछ सामासिक पद आए हैं। इंदु सकलाद एकांत वक्रताम, इंदु सकलात उससे एकांत वक्रता जो उसने ली है। कालकूटान मोहन शक्तिम, कालकूटात मोह शक्तिम, यहाँ पर व्यंजन संधि होती है। गृहीत्वा एव उद्गता, गृहीत्वे वोद्गता। अलंकार विमर्श जब हम इसमें करते हैं तो इसमें जो कुछ वाक्य आते हैं, जैसे इयम इत्यस्मिन् वाक्ये गृहीत्वा इव इत्यत्र लक्ष्म्याः स्वयमेव वक्रादिमत्वे सत्यापि वक्रादिग्रहणे क्रियोत्प्रेक्षणात् क्रियोत्प्रेक्षा उत्प्रेक्षायाः उत्प्रेक्षा यहाँ पर हो रही है, उसका जो सामान्य लक्षण दिया गया है भवित संभावनात्प्रेक्षा प्रकृतस्य परात्मना। अत्र रागाद्यर्थस्य रक्तिमादि अनुरागादेश्च भिन्नत्वे सत्यापि विश्लेषण भेदात् अतिशयोक्ति, उसका लक्षण दर, दर्पणकार ने किया है, सिद्धत्वेभ्य वसायस्य अतिशयोक्तिर्निगद्यते। इस प्रकार लक्ष्मी के विषय में जब वो समुद्र से निकली है, उससे उसने जो जो अवगुण अपने साथियों से लिए हैं उसके विषय में बताया। अब कहते हैं कि नहीं एवं विधम अपरिचितम यह जगति किंचिद अस्ति, इस संसार में ऐसा कोई नहीं है जो इस दुष्टा लक्ष्मी से परिचित ना हो या जो इसको नहीं जानता हो। ऐसी कोई इस प्रकार की कोई अपरिचित या अन्य कोई ऐसी वस्तु नहीं है जैसी यह दुष्टा लक्ष्मी है। यथेयम अनार्य, यह अनार्य है। जैसे आर्य होता है वह अच्छे के लिए होता है, अनार्य होता है वो बुरे के लिए होता है। लब्धापि खलु दुखेन परिपाल्यते, यद्यपि यह बहुत अनार्य है, यह आसानी से किसी के पास नहीं आती है, यह दुष्टा है। उसके बाद यदि यह किसी को मिल भी जाए तो वह दुख से इसका परिपालन करता है। अगर हमें लक्ष्मी मिल जाती है तो हमें कहीं ना कहीं उसको खोने का एक बहुत डर रहता है। हमें चोर मिल जाएगा, हमें कोई गुंडा मिल जाएगा, या कोई डकैत डाल देगा, या इस लक्ष्मी की हानि हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं उसके विषय में वो दुख का ही एक वो कारण बनती है। दृढ़ गुण पास संधान निस्पंदी कृतापि नश्यति, इसको आप लोग कितना भी बांध के रख लीजिए, इतना बांध के रख लीजिए कि निष्पंदी कृतापि यह बिल्कुल भी हिल जुल ना सके। यानी कि स्पंदन होता है जैसे कि हिलना, और निष्पंदन होता है कि वह बिल्कुल भी हिल ना सके। आप इसको कितना भी कठोरता से बांध लीजिए, कोई भी ऐसी रस्सी निकालिए कि जिससे इसको बिल्कुल कस के बांधा जा सके, फिर भी वह नश्यति, उसके बाद भी वह वहाँ से भाग जाती है, यह कभी एक जगह नहीं टिक सकती है। आपका इसका साधारण सा एक अर्थ लेते हैं। अभी हमारे सात आठ साल पहले की बात है, हमने एक जैसे नोटबंदी को देखा है, तो वहाँ पर जितने भी लोगों की जो संपत्ति थी या जितने भी लोगों ने उसको छुपा के रखा था, कहीं ना कहीं वो बाद में सारी बाहर उसको निकालना ही पड़ा। तो ये लक्ष्मी इस इस तरीके से हम इसको कहीं भी छुपा नहीं सकते हैं, तो उसी का यह अवगुण उसको दिखता है। उद्दाम दर्प भट्ट सहस्रोल्लासित असिलता पंजर विदुरतापि अपक्रामती। अनेक योद्धाओं द्वारा जो उठाई हुई तलवारें हैं, यह राज राजलक्ष्मी है तो राजा राजाश्रय में रहती है, तो वहाँ अनेक तलवार जब राजा के चारों तरफ हैं, वो जो पूरे सैनिक उसके आगे पीछे लगे हुए हैं, तो उसके बाद भी वह वहाँ से अपक्रामती, वहाँ से भाग जाती है, क्योंकि आज इस राजा के पास है तो कल उस राजा के पास है। आजकल तो ऑनलाइन जो ट्रांजैक्शन हो रही है तो वो तो पता भी नहीं चलता है किस रास्ते से आई और किस रास्ते से गई है। तो ऐसी यह लक्ष्मी है, ऐसी यह अनार्या है। मदजल दुर्दिनांधकार गज गन घटा परिपालितापि परपलायते। मदजल यानी कि बहुत से हाथियों का और बहुत से गजरूप जो मेघ हैं उनसे दुर्दिनांधकार हो जाए, जब इतना दुर्दिन हो जाए कि चारों ओर अंधेरा हो गया है, बड़े बड़े बादल घिराए हैं, बहुत बरसात हो रही है, गजगन घटा परिपालिता भी, उसके पास भी यह प्रपलायते, उसके बाद भी यह भाग जाती है। ऐसी बरसात जिसमें लोग बाहर निकलने का नाम ना ले रहे हों, वहाँ से उतना होने पर भी यह लक्ष्मी भाग जाती है। न परिचयम रक्षति, यह किसी से परिचय नहीं रखती है। ऐसा नहीं है कि जो नोट आज मेरे पास है तो कल किसी और के पास जाएगा, तो या वो नोट ये कह दे कि नहीं तो मैं तो इसका हूँ या मैं उसका हूँ, मैं तो कल इसके पास थी या तो मैं उस राजा के पास थी या उस राजा के पास रही हूँ पहले। तो यह किसी भी प्रकार से किसी से भी कोई परिचय नहीं रखती है। ना अभिजनम ईक्षते, यह किसी भी कुलीन जो आत्मीय जो लोग हैं, जो कुलीन व्यक्ति हैं, यह उनको भी नहीं देखती है। तो फिर बोलते हैं भाई कि लक्ष्मी है, स्त्री है तो रूप को देखती होगी, तो कहते हैं न रूपम आलोकयते, यह रूप को भी नहीं देखती है, यह कुरूप के पास भी चली जाती है। इसने तो कभी नहीं सोचा कि यह सुंदर है तो इसके पास ही रहूँगी, यह तो किसी के पास भी चली जाएगी, कुरूप के पास चली जाएगी। न कुलक्रम अनुवर्तते, यह कुलक्रम को भी नहीं देखती है। ऐसा नहीं है कि आज मेरे पास है तो आने वाली पीढ़ियों के पास भी रहेगा, आज जो राजा है तो आने वाले बेटे के पास भी रहेगा। आप समाज में ऐसे बहुत सारे उदाहरण देख सकते हैं कि जो पिता के पास है वो संपत्ति कभी कभी ज़रूरी नहीं है कि पुत्र के पास भी रहे ही। न शीलम पश्यति, यह किसी का चरित्र भी नहीं देखती है। ऐसा नहीं है कि कोई चरित्रवान है तो उसके पास ही या लक्ष्मी रहेगी। न वैदग्ध्यम गणयति, तो ऐसा नहीं है कि कोई विदग्ध है यानी कि कोई पंडिता पंडितता में निपुण है या कोई निपुण व्यक्ति है उसके पास रहती होगी, या ऐसा कोई गुण देखती होगी उसके पास भी नहीं रहती है। न श्रुतम आकर्णयति, कि श्रुतम आकर्णयति से तात्पर्य है कि जो शास्त्र को जानते हैं, जो लोग शास्त्र को पढ़ते हैं, तो यह उनको उनके पास भी नहीं जाती है या उनका सम्मान भी नहीं करती है। शास्त्र को तो यह सुनना बिल्कुल नहीं चाहती है, शास्त्र का नाम सुनते ही यह भाग जाती है। शास्त्र तो ज्ञान देगा, लक्ष्मी से मोह करने का न करने का ज्ञान देगा कि मोह नहीं करना चाहिए, इसीलिए यह शास्त्र को तो सुनना ही नहीं चाहती है, सुरत से तो भागना चाहती है। न धर्मम अनुरुध्यते, किसी धर्मी के व्यक्ति पास भी नहीं रहेगी। ऐसा नहीं कि कोई किसी धर्म विशेष के पास जाएगी या लक्ष्मी किसी हिंदू, मुस्लिम धर्म, सिख, ईसाई ऐसा किसी का तो उसका कोई घर नहीं है, वह ऐसा नहीं है कि किसी एक धर्म के पास स्पेशल जाती होगी। न त्यागम आद्रियते, न किसी त्यागी व्यक्तियों का यह सम्मान करती है। तो त्यागी व्यक्ति के पास तो यह बिल्कुल भी जाना नहीं चाहती है, क्योंकि उसे पता है ये तो मुझे किसी और को दे ही देगा, तो बेहतर है मैं अपनी चंचलता स्वयं ना किसी के पास चली जाऊं या किसी के द्वारा मैं क्यों जाऊं। न विशेषज्ञताम विचारयेत, ये जो किसी जो विषय विशेषज्ञ हैं, जो किसी विशेष विषय के बारे में जानते हैं, या उनका भी आदर नहीं करती है। न आचारम पालयति, न किसी आचार विचार का पालन करती है। न सत्यम अनुबुध्यते, न सत्य बोलने वालों के पास जानती है, न उनको जानना चाहती है, न उनके पास रहना चाहती है। न लक्षणम प्रमाणी करोति, यह किसी प्रकार का लक्षण प्रमाण नहीं करती है। ऐसा नहीं है कि जैसा सूरज उगेगा तो कमल खिलेगा, इस प्रकार का लक्षण कोई ऐसा नहीं है कि जो हमसे कहेंगे कि सामने वाला आ रहा है तो इसके पास लक्ष्मी है, या सामने वाले व्यक्ति के पास लक्ष्मी होगी या नहीं होगी, या उसके पास आएगी या नहीं आएगी, आज मेरे पास रहेगी कल किसी और के पास चलेगी, इसका ऐसा कोई प्रमाण नहीं है कि जो हम विशेष उसमें देखें कि ये लक्ष्मी है। गंधर्व नगर लेखा एव पश्यत एव नश्यति। गंधर्व नगर लेखा होती है जो आकाश में एक दृष्टि भ्रम होती है जिसमें एक नगर लेखा दिखती है, उसकी तरह यह देखते ही नष्ट हो जाती है। सामान्यतः गंधर्व नगर लेखा उस तरीके से नष्ट होती है जैसे आसमान में इंद्रधनुष आता है, तो वो इंद्रधनुष को जब हम देखते हैं तो वो देखते देखते हमारे आंखों से विलीन हो जाता है। कब होता है, कैसे होता है, इसका पता हमें नहीं चलता है। तो ऐसे ही यह लक्ष्मी भी है, यह हमारे पास कब आती है, कैसे आती है और कब कैसे चली जाती है, इसका हमें जरा सा भी भान नहीं होता है। अद्यापि आरूढ़ मंदर परिवर्ता वर्त भ्रांति जनित संस्कार एव परिभ्रामति। अब बोला ये लक्ष्मी ऐसी है, इस तरीके से चंचल है, क्यों हो जाती है, इसका क्या कारण है, क्यों इस प्रकार की ये चंचल है? तो कहते हैं अद्यापि आरूढ़ जो मंदर पर्वत है, यानी कि सब पहले भी बात हुई है कि लक्ष्मी क्षीर सागर से निकली है, समुद्र मंथन से निकली है। तो समुद्र मंथन में जब समुद्र में जो मंदर पर्वत उसको वहाँ पर डाला गया था, तो उसको जो विशेष नागों द्वारा उसका मंथन किया गया, तो उसके घूर्णन में ये निकली। तो जब उसका घूर्णन वहाँ पर हुआ, उसकी जो घूमने की प्रक्रिया थी, घूमते घूमते जब ये लक्ष्मी उससे निकली, तो वो संस्कार इसमें अभी भी जीवित है, वो घूमने की प्रक्रिया। इसीलिए यह लक्ष्मी आज भी घूमती रहती है, यानी कि जिसके पास जाती है उसको चंचल कर ही देती है। तो यह घूमने की जो प्रक्रिया है, यह वही समंदर से इसको बचपन से मिल गई है, क्योंकि बचपन के जो संस्कार होते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे लंबे जीवन तक चलते हैं। इसीलिए कहते हैं, जैसे बच्चों को हम कहते हैं कि इनमें अच्छे संस्कार डालिए, क्योंकि बचपन में जब ऐसे संस्कार डालेंगे तो उसके दीर्घ काल तक उसके जीवन के साथ जीवन पर्यंत उसको संस्कारित बना बना के रखेंगे, उसके अच्छे विचारों के साथ, सद्गुणों के साथ वह अपना जीवन आगे अग्रसारित करेगा। कमलिनी संचरण व्यतिकर लग्न नलिन नाल कंटक्षतेव न क्वचिदपि निर्भरम आबदनाति पदम। यह जो लक्ष्मी है तो यह कमल वन में रहती है। मतलब जो कमल के आसन पे जब ये बैठती है तो कमल के नीचे जो नाल होती है उसमें छोटे छोटे कांटे होते हैं। तो बोला कि ये लक्ष्मी एक जगह पे नहीं टिकती है, इसका एक दूसरा क्या कारण है? तो बोला ये जो कमल वन में जब ये रहती है तो इसके पाँव में छोटे छोटे कांटे वहाँ वहाँ से चुभ गए हैं उस कमल के। क्योंकि जब भी व्यक्ति के पाँव में जब कांटे चुभ जाएँ तो वो एक जगह पे खड़ा नहीं रह सकता है, क्योंकि जिस भाग में कांटा नहीं चुभा होगा उसी भाग वो ज़्यादा रहेगा, फिर उसको दर्द होने लग जाएगा तो वो अपना दिशा बदल देगा या अपना आसन बदल देगा। उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी इधर उधर होती रहती है। अति प्रयत्न विधृतापि परमेश्वर गृहेषु विविध गंध गज गंड मधुपान मत्तेव परिस्खलति। अति प्रयत्न विधृतापि परमेश्वर गृहेषु, जो परमेश्वर गृह है यानी कि जो राजा हैं, जो प्रभुता जिनके पास है, जो धनिक लोग हैं, बहुत प्रयत्न करके बाद भी उन्होंने अपने भवन में उसको रख लिया है, अपने पास ले आए हैं, फिर भी यहाँ उनके यहाँ जो बहुत सारे जो मद हैं उनके उनके पास लक्ष्मी का मद हो या मदिरा का मद हो या उनके जो गज हैं उनसे निकलने वाला जो मद हो, उसके पान से यह इस प्रकार फिसलती है जैसे एक शराबी जब जिस प्रकार से सड़क पर हमें गिरा हुआ मिलता है, उसी प्रकार जो बार बार जब वो शराबी कोई या नशे में कोई व्यक्ति चूर होता है तो वह बार बार गिरता रहता है। तो उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी बार बार इधर उधर फिसलती रहती है, परिस्खलयति। पारुष्यम इव उपशिक्षितुम असिधारासु निवसति। तो बोला लक्ष्मी ने इतनी सारी शिक्षा और कहाँ कहाँ से ली है, क्या कारण है कि यह इतनी कठोर इतनी चंचल है? तो पारुष्यम इव, ये इसने जो कठोरता की शिक्षा ली है वह इसी तलवार वन से ली है। ये जो तलवार की धार पे ये राजाओं के यहाँ रहती है या किसी के यहाँ भी रहती है, तलवार की एक धार ही होती है। हम अपनी लक्ष्मी को जब भी रखते हैं तो सुरक्षित ऐसे स्थान पर रखते हैं जहाँ से वह बचाई जा सके। तो तलवार जब म्यान में रहती है तो बिल्कुल बंद है, तो जब तलवार की धार पे वो रहेगी तो निश्चित है वो कठोर रहेगी, तो उसमें वो कठोरता आना स्वाभाविक है। विश्वरूपत्वम इव ग्रहीतुम आश्रिता नारायण मूर्तिम। अब यह विश्वरूपत्वम जो अ, सीखने के लिए गई है, जो नारायण मूर्ति है, भगवान विष्णु की ये पत्नी है, सभी जानते हैं लक्ष्मी भगवान विष्णु की पत्नी है, तो ये भगवान विष्णु की पत्नी होने के कारण इसमें तो बहुत सारी गंभीरता होनी चाहिए थी, धैर्य होना चाहिए था। लेकिन ये विष्णु भगवान विष्णु के पास इसलिए गई है, उनके पास जो विश्वरूपत्व की जो क्षमता है, जो शक्ति है, भगवान आज नरसिंह के रूप में है, कल वो वराह के रूप में है, शूकर के रूप में है, इस प्रकार का जो उनका अपना जो विविध रूप में वो आते हैं, राम हैं, कृष्ण हैं, तो इस प्रकार का रूप सीखने के लिए गई है। तो वो अच्छा रूप उसने नहीं सीखा है, उसने अपना भ्रांति भांति के वहाँ से जो रूप विश्व रूपत्व जो सीखा है अनेक प्रकार से रूप धारण करने के लिए, तो वह भगवान विष्णु के आश्रय इसीलिए उसने लिया है।
अप्रत्यय बहुला च दिवसांत कमल जो अप्रत्यय बहुला है, यानी कि अविश्वास बहुला है, यह किसी पे विश्वास करने वाली नहीं है। दिवसांत कमलम इव, जैसे दिवस के अंत में कमल के समुचित मूल दंड कौशल मंडलापि भूभुजम, जैसे उसके मूल दंड रहते हुए भी वहाँ से शाम को दिवस के अंत में वह मुरझा जाता है, वहाँ से लक्ष्मी चली जाती है, उसी प्रकार यह लक्ष्मी उस राजगृह से भी चली जाती है। लतेव बिटपकान अध्यारोहती, तो जो लता जिस प्रकार लता बिटप के अध्यारोहण करती है, जो पेड़ पौधे हैं, लता जिस प्रकार वृक्ष पर चढ़ती है, उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी, जो बिटप का यहाँ पर दूसरा अर्थ है, जिस प्रकार के जो धूर्त लोग होते हैं, तो यह भी उसी प्रकार उन धूर्तों के ऊपर आश्रय लेती है, उन जो समाज के लिए हानिकारक जो तत्व जो लोग हैं, जो समाज के लिए अच्छे लोग नहीं हैं, जो धूर्त हैं, चोरी डकैती कर रहे हैं, समाज में गंदगी फैला रहे हैं, तो ऐसे लोगों का यह अध्यारोहण करती है, उनके ऊपर यह आश्रय लेती है। गंगेव वसुजनन्यपि तरंग बुदबुद चंचला, तो जो गंगा है उसकी जो चंचल तरंगे हैं, तो यह गंगा के समान है, उसी की तरह यह चंचल है। तो गंगा मानी जाती है कि आठ वसुओं की माता है। उन आठ वसुओं में जो एक भीष्म पितामह भी हुए हैं और सात वसुओं को तो इसने बचपन में ही अपनी बहाव में बहा दिया था, ऐसा कहा जाता है। तो जैसे भीष्म हुए हैं, तो भीष्म प्रतिज्ञा है, भीष्म का जो चरित्र है, उस प्रकार का व्यक्तित्व होने के बावजूद भी गंगा इतनी चंचल है, इतना धीर गंभीर पुत्र को उसने जन्म दिया है, फिर भी वह चंचल है। तो इसी प्रकार यह लक्ष्मी भी गंगा की तरह, उसकी तरंगों की तरह यह चंचल है। दिवसकर गतिरिव प्रकटित विविध संक्रांति, दिवसकर गति के समान, दिवसकर गति का अर्थ मतलब है जो सूर्य की गति है। सूर्य जिस प्रकार प्रत्येक माह में विविध राशियों में संक्रमण करता है, अनेक राशियों में प्रत्येक माह चला जाता है, उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी प्रत्येक व्यक्तियों में चली जाती है। हर व्यक्ति का संक्रमण वह करती है, आज मेरे पास, कल दूसरे के पास, परसों तीसरे के पास, इस प्रकार से वह जैसे सूर्य अपनी राशियां बदलता है, उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी अपने लोगों को बदलती रहती है। पाताल गुहेव तमो बहुला, यह पाताल गुहा है, तमो बहुला है, इसका जो अंधकार बहुत है, जिस प्रकार से पाताल गुफा में, जो किसी गुफा में जो अंधकार होता है, उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी अंधकार युक्त है। यानी कि ये जिसके पास जाएगी उसका जीवन अंधकार ही हो जाएगा, उसकी सोचने समझने की जो क्षमता है वह कहीं ना कहीं अंधकार वाली हो जाएगी, वह विवेक से हीन हो जाता है। हिडिम्बेव भीम साहसेक हारि हृदया, जो जैसे हिडिम्बा थी तो हिडिम्बा राक्षसी थी, तो वो तो सभी छोटे बड़े सबको खा जाती थी, लेकिन भीम एक ऐसे हुए हैं जिन्होंने उसकी हृदय को भी जीता है। तो कोई ऐसा भीम जैसा साहसिक व्यक्ति हो, उसको ही यह लक्ष्मी जीत सकती है, उसके पास ही यह जा सकती है। इसका मतलब ये नहीं है कि पहले जो कहा या किसी की अपनी नहीं है, किसी की पराई नहीं है, वो बात तो सत्य है, लेकिन यह जो इस प्रकार का कोई व्यक्ति हो, जिस प्रकार हिडिंबा बहु राक्षसी थी, वो अपना रूप जो छोटा बड़ा कर सकती थी, इस प्रकार की उसमें जो क्षमता थी, तो उसी से इसकी तुलना की गई है। वो हिडिंबा की ही समान है और भीम जैसा जिसके पास साहस हो उसके पास यह जा सकती है। प्रावृढ़ इव अचरिदुति कारणी, तो जो वर्षा काल होता है उसमें जब वर्षा काल में जो बिजली चमकती है उससे जो प्रकाश होता है उसी प्रकाश की तरह यह लक्ष्मी भी है। यह हमारे जीवन में आती है और जो प्रकाश लेके आती है वो प्रकाश ज़्यादा देर नहीं टिकता है। वो जो लक्ष्मी से मिली हुई हमें जो खुशियाँ हैं वो ज़्यादा देर नहीं टिकती हैं। वह उसी प्रकाश की तरह होती है जिस प्रकार वर्षा ऋतु में आकाश से चमकने वाली बिजली की होती है। तो वो जो बिजली होती है थोड़ी देर तक आ चमकती है और फिर चली जाती है। तो उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी हमारे जीवन में आती है और कल किसी और के पास चली जाएगी। इस प्रकार उसका जीवन है या उस इस प्रकार उसका कर्तव्य अकर्तव्य का भाव है। जो लक्ष्मी आज इसके पास है कल उसके पास है, वह किसी एक के पास न टिकना उसका जो स्वाभाविक कारण है। दुष्ट पिशाचीव दर्शितानेक पुरुषोच्छाया स्वल्प सत्वम उन्मति करोति। दुष्ट पिशाची के समान है। जैसे दुष्ट पिशाच होता है तो पिशाच की पत्नी पिशाची हो गई, तो जो पिशाची के समान है जो अनेक पुरुषों छाया, अनेक पुरुषों के बराबर अपने शरीर को बड़ा कर सकती है, वो तीस फीट की बन सकती है, वो पचास फीट की बन सकती है। इस प्रकार वह अपना रूप को जब बड़ा करती है तो जो स्वल्प सत्व वाले लोग हैं, कमज़ोर हृदय वाले जो लोग हैं, उनको वह उन्मत्त कर देती है। उन्हें लगता है कि यह लक्ष्मी है जो हमें बड़ा बना सकती है, हमें छोटा बना सकती है, इसके पीछे भागो, ये हमें हमारा उद्धार कर देगी, ये हमें बहुत दूर तक ले जाएगी। तो इस प्रकार लक्ष्मी की जो चंचलता है, शुकनास अपने शिष्य को बता रहे हैं, जो आने वाला राजा है, राजा बनने वाला है चंद्रापीड़, उसको लक्ष्मी की चंचलता बता रहे हैं, जो उनके राजलक्ष्मी होने वाली है। वो राजा तो होने ही वाले हैं क्योंकि उनके पास युवा अवस्था है। और उन जो शुरू में उन्होंने उनको चार चीज़ें बताई हैं कि आपके पास प्रभु गर्भ से जो प्रभुता मिलने वाली है, यौवन मिलने वाला है, लक्ष्मी मिलने वाली है, तो इस लक्ष्मी की क्या-क्या चंचलता है या किस प्रकार आपको हानि पहुंचा सकती है, उसके विषय में उन्होंने इस विषय में बताया है। अगले विषय में हम दूसरे लक्ष्मी के दूसरे प्रभावों के बारे में बात करेंगे। इसमें जो आने वाले जो समास थे इन गद्यांशों में, दृढ़ गुण पाश संधान निष्पंदीकृता, दृढ़ा च ते गुणा दृढ़ गुणा इति कर्मधारय समास, यहाँ पर कर्मधारय समास है। दृढ़ गुणः एव पाशः इति दृढ़ गुण पाशः इति कर्मधारय समास यहाँ पर है। तेन संधानम दृढ़ गुण पाश संधानम इति तृतीय तत्पुरुषः, तेन निष्पंदीकृता दृढ़ गुण संधान निष्पंदीकृता इति तृतीय तत्पुरुष समास यहाँ पर है। उद्दाम दर्प भट सहस्रोलासित असिलता पंजर विधृता, उद्दाम दर्पः यस्य सा उद्दाम दर्पः इति बहुव्रीहि समासः। इसके एक एक पद का अलग अलग से भी इन्होंने यहाँ पर समास किया है। भट्टानाम सहस्रम भट्ट सहस्रम इति षष्ठी तत्पुरुष समासः।
उद्दाम दर्पः भट्ट सहस्रम उद्दाम दर्प भट्ट सहस्रम कर्मधारय समासः। तेन उल्लासिता उद्दाम दर्प भट्ट सहस्रोल्लासिता इति तृतीय तत्पुरुष समासः। सा एव असिलता उद्दाम दर्प भट्ट सहस्रोल्लासित असिलता इति कर्मधारयः। स एव पंजरम उद्दाम दर्प भट्ट सहस्रोल्लासित असिलता पंजरम इति कर्मधारय समासः। तत्र विधृता उद्दाम दर्प भट्ट सहस्रोल्लासित असिलता पंजर विधृता इति सप्तमी तत्पुरुष समासः। समुचित मूल दंड कोश मंडलम, यहाँ पर मूलम च दंडश्च कोशश्च मंडलम च मूल दंड कौशल मंडलानि इति इतरेतर यहाँ पर द्वंद्व समास हो रहा है इसके योग से। समुचितानि मूल दंड कोश मंडलानि यस्य सा समुचित मूल दंड कोश मंडला तम इति बहुव्रीहि समास। यहाँ पर बहुव्रीहि समास हो रहा है। इसमें जो संधि विच्छेद के जो कुछ वाक्य हैं, यथेयम आया है जिसका इसमें गुण संधि हो रही है, यथा इयम, आ और ई मिलने से ए हो जाता है। ये सामान्य लक्षण गुण संधि का एक उदाहरण है। वसुजननी अपि वसुजननी अपि, यहाँ पर भी यण संधि है और पहले वाले में गुण संधि थी। इसमें आने वाले जो अलंकार शब्द हैं, मदजल दुर्दिनांधकार गजगन घटा परिपालिता इत्यत्र गजेषु मेघत्वारोपे मदजलेषु दुर्दिनत्वारोपो निमित्तम इति परि परंपरितम रूपकम। तथा ही लक्षणम दर्पणे, दर्पणकार ने इसका जो परंपरित रूपक का इन्होंने यहाँ पर उदाहरण दिया है उसका लक्षण करते हैं दर्पणकार। यत्र कस्याचिद आरोपः परारोपण कारणम तत्परंपरितम, जो परंपरित रूपक का लक्षण उन्होंने इस प्रकार दिया है। कमलिनी इत्यस्मिन् वाक्ये अतिप्रयत्नेन इत्यस्मिन् वाक्ये पारुष्यम इत्यस्मिन् वाक्ये च यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। पाताल गुहेव इत्यस्मिन् वाक्ये हिडिम्बेव इत्यस्मिन् वाक्ये प्रावृडिव इव इत्यस्मिन् वाक्ये दुष्ट पिशाची इव इत्यस्मिन् वाक्ये यहाँ पर उपमा अलंकार है जिससे उनकी उपमा की गई है। प्रिय शिक्षार्थियों, आज हमने लक्ष्मी की चंचलता के विषय में पढ़ा है। लक्ष्मी किस प्रकार क्षीर सागर से निकली है, अपने साथियों से किस प्रकार उसने केवल दुर्गुणों को ही ग्रहण किया है, तो उससे जो उसको जो चंचलता मिलती है, उसमें जो चपलता आई है, कहाँ कहाँ से आई है, किस प्रकार उसने ग्रहण किया है, उसके विषय में पढ़ा है। आगे के विषय में हम लक्ष्मी के दूसरे प्रभावों के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।